Audio Jungle.
दोस्तों नमस्कार। नारियल के उपाय जो हमने एक वीडियो अपलोड की थी राहु के ऊपर, आपने उस वीडियो को बड़ा प्यार दिया है दोस्तों। और उस वीडियो में मैंने एक सूखा गोल नारियल के बारे में बताया था कि चींटियों को आपने कौन सा नारियल जो है उसमें यूज करना है। तो कई लोगों की बड़ी क्यूरियस थी कि वो नारियल कौन सा है। तो आज उसी सीरीज को हम शुरू करते हुए पार्ट टू की बात करेंगे कि उसमें हमें कौन सा गोला नारियल जो है वो यूज करना है। Astro Guide Malik में आप सभी का स्वागत। दोस्तों, नारियल का उपाय जब हम करते हैं तो ये बेसिकली कुंडली में हमारे राहु, केतु या फिर शनि को कहीं ना कहीं कंट्रोल करने का उपाय होता है। स्पेशली अगर बात करें तो नारियल जो होता है ये बेसिकली शनि का ही रूप है। अगर शनि के हम दो एजेंट मान लें, राहु और केतु, तो अगर शनि अच्छे हैं कुंडली में, शनि को आपने किसी ना किसी तरीके से अच्छा कर रखा है कुंडली में, तो राहु केतु के फल भी आपको नेक मिलेंगे। लेकिन कुछ हालातों के अनुसार अगर बात करें तो अगर हम चींटियों का उपाय जो है वो कर लेते हैं तो उसमें आपके जो केतु और राहु के फल होंगे वो आपको बेहतरीन मिलेंगे। अब बात करते हैं कि इस उपाय को करने के पीछे हमारा क्या तर्क, क्या लॉजिक है। दोस्तों, कुंडली का छठा भाव, स्पेशली कुंडली में छठा भाव जो होता है ये हमारी कुंडली में केतु को रिप्रेजेंट करता है। कुंडली में केतु देव जब खराब अवस्था में होते हैं तो आप यकीन मानिए आपके जीवन में कर्जा जो है वो बढ़ जाएगा। मूल ना दे पाना, ब्याज के ऊपर ब्याज चलते रहना केतु की ही वजह से है दोस्तों। सबसे जरूरी चीज दोस्तों, आपके जीवन में नाभि से नीचे की जो परेशानियां होंगी, चाहे वो हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से हो, वो केतु देते हैं। आपका किसी भी तरह से घर के अंदर मन ना लगना, भटकाव रहना या एक डर, वहम, फोबिया आपके दिमाग और मन में काबू कर जाना, ये भी केतु देते हैं। कभी ना कभी चल रही दिमाग के अंदर जो हमारी सिक्स्थ सेंस होती है दोस्तों, चाहे वो नेक हो, चाहे वो पॉजिटिव हो, चाहे वो नेगेटिव हो, तो वो भी कहीं ना कहीं केतु का ही असर है, जिसे हम छठी इंद्रिय भी जो है वो बोल देते हैं।
केतु हमारी सोच है, राहु हमारे विचार है। बात हम छठे बाप की कर रहे हैं तो छठा बाब जो होता है दोस्तों, ये कुंडली का पताल का बाब है, हमारी गहराई का भाव है, पताल है, भूमि के नीचे तक जहां तक हम सोच भी नहीं सकते वो गहराई केतु है। हमारे सोचने का जो मापदंड है वो केतु है। मिस्ट्री प्लेनेट है दोस्तों। हमारी सोच के ऊपर जितना भी असर होता है वो केतु का होता है। कभी-कभी आपने सोचा या कोई ना कोई सोच आपके दिमाग में आई होगी कि ये जो घटनाएं थी ये मेरे साथ पहले भी घट चुकी हैं, तो वो सोच केतु है दोस्तों। आपके जीवन में अगर केतु अच्छे होते हैं तो यकीन मानिए आप छोटा सा बिजनेस भी शुरू करते हैं तो उससे कहीं ना कहीं आगे चल के फ्रेंचाइज, नाम, ब्रांड, शोहरत सब बन जाता है। कुंडली में केतु बलवान होते हैं, आपके घर में परिवार में पुत्र संतान की पैदाइश हो गई तो यकीन मानिए आपकी तरक्की निश्चित है। तो हम बात कर रहे हैं नारियल के गोले वाले उपाय के बारे में। दोस्तों, नारियल के गोले वाले उपाय को आपको हर अमावस्या के ऊपर करना चाहिए। अगर आप हर अमावस्या पे नहीं कर सकते तो आप शनिवार को जरूर करें, महीने में एक बार कर लें। आप यकीन मानिए आपकी जिंदगी में से बहुत हद तक केतु संबंधित बीमारियां, राहु संबंधित परेशानियां और शनि संबंधित दुख जो हैं वो बहुत हद तक कम हो जाएंगे। इस उपाय को आप शनि की डैया, शनि की साढ़े सती में भी कर सकते हैं। अगर कुंडली में केतु आपके किसी भी भाव में बैठे हों दोस्तों, तब भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। इस उपाय के बाद आपके जीवन में एक कॉन्फिडेंस लेवल, एक मोटिवेशन, कहीं ना कहीं हेल्थ इश्यूज अच्छे होंगे, आपकी जिंदगी में अवसर आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। और अगर आप कर्ज के बोझ के नीचे दबे हुए हैं, कर्जा आपका बढ़ चुका है, पैसों की बरकत नहीं हो रही, घर में बीमारियों ने घर कर चुका है, तो यकीन मानिए ये उपाय आपको काफी कारगर रहेगा और आपको करना भी चाहिए। दोस्तों, नारियल कौन सा लेना है हमने? दोस्तों बेसिकली ये आपको एक परचून की दुकान से, एक प्रोविजन स्टोर से जो है मिल जाएगा। इसको हम बेसिकली गुट भी है जो बोल देते हैं इधर साइड में, बाकी सूखा नारियल होता है गिरी वाला, नॉर्मल जिसे हम सूखा नारियल बोलते हैं, गुट के रूप में होता है। तो आप ये नारियल जो है आपको लेना है। बेसिकली आपने ये नारियल जब लेना है तो इसके ऊपर से आपने थोड़ा सा इसको कट करना है। बेसिकली थोड़ा सा इसको आप कट करेंगे तो इसके अंदर आपने जो सामग्री है वो धारण करनी है, उसमें डालनी है। अब सामग्री क्या डालनी है आपने दोस्तों, इसमें आपने थोड़ा सा आटा, थोड़ी सी देसी बूरा चीनी, जिसे देसी खांड भी जो है वो बोल देते हैं। उसके बाद इसमें थोड़ा सा आपने देसी घी जो है वो डालना है, थोड़ी सी खसखस जो है वो डालनी है। तो ये सारा आपने मिक्सचर जो है वो कर लेना है दोस्तों। उसके बाद इसको आपने किसी भी पीपल के नीचे जाके जो है वो दबाना है, जहां पे चींटियां हों, जहां पे चींटियां हों, क्योंकि चींटियां जो होती हैं दोस्तों, काली जो चींटियां होती हैं ये शनि का ही रूप है। जो लाल चींटियां होती हैं ये सूर्य का रूप होती हैं, और जो बड़े कीड़े मकोड़े जो होते हैं ये भी शनि का ही नेक रूप जो है बोला गया है। तो हमने एक छोटा सा लंगर जो है चींटियों के लिए लगाना है, ताकि आपके जीवन में आपको डायरेक्शन मिले, आपको रास्ता मिले, आपके जीवन से भटकाव खत्म हो और जो कर्जा आपके ऊपर बढ़ चुका है उसका उतारने का रास्ता जो है वो आपका बनेगा। अगर आप कम से कम चार शनिवार या महीने में एक शनिवार अगर आप ये कर लेते हैं तो यकीन मानिए इसके रिजल्ट बड़े असरदार हैं, नेक हैं और एक छोटा सा लंगर जो है वो आप अपने कर्मों से भी यहाँ पे लगा सकते हैं। अगर आपकी कुंडली में खाना नंबर 11 में, खाना नंबर 10 में, खाना नंबर 10 में, खाना नंबर 11 में मंगल, सूर्य, ये दो ग्रहों में से कोई भी ग्रह बैठा होगा तो आप इसे शनि का ऋण भी बोल सकते हैं। तो इस ऋण के अकॉर्डिंग भी उपाय वैसे अलग बनते हैं, लेकिन अगर आप फिर भी ये उपाय यहाँ पे करेंगे तो इससे आपके काफी हद तक प्रॉब्लम्स जो है वो कवर होंगी दोस्तों। हमारे पुराने बुजुर्ग जो थे, पुराने टाइम में थे, तो उस टाइम पे भी उपाय जो है वो इसी रूप में किए जाते थे दोस्तों। लेकिन जब हम एस्ट्रोलॉजी की बात करते हैं, ग्रहों की बात करते हैं, तो इसका संबंध जो है वो कहीं ना कहीं ग्रहों में, कुंडली में ग्रहों की स्थिति के अकॉर्डिंग बन जाता है। तो हमें इतना आइडिया जो है उपाय करते टाइम होना चाहिए कि हम जो उपाय कर रहे हैं इसका हमारे जीवन में, हमारी कुंडली में कौन सा भाव जो है वो एक्टिवेट होगा। तो ये पताल का भाव है, आप जमीन में इसको गहराई तक दबा रहे हैं तो, तो वहां पे वो छठा भाव जो है वो आपका एक्टिवेट होगा और यहाँ पे केतु, राहु, शनि तीनों की शांति जो है वो निश्चित होगी और आपके जीवन से काफी हद तक दुख, कष्ट, बीमारियां, कर्जा, परेशानियां हद तक दूर जो है वो होनी शुरू हो जाएंगी। तो ये नारियल आपने जो है मार्केट से परचेज करना है दोस्तों। इसके अलावा जो दूसरे सूखे नारियल आते हैं वो राहु की सीरीज में मैंने पहले जो है वो बताया हुआ है दोस्तों, तो वो आपने जल प्रवाह के रूप में करना है, इसको आप जल प्रवाह जो है वो नहीं करना। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं इसी के साथ कि आपको वीडियो जो है वो पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो कृपया चैनल को सपोर्ट कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जो है वो कर दीजिएगा। ऐसे ही टॉपिक्स, वीडियोस, कंटेंट जो है वो हम आप लोगों के लिए बनाते रहेंगे। और मेरी गुजारिश आपसे ये भी है कि अगर आपका कोई बेसिक क्वेश्चन हो जिसके बारे में आप जानना चाहते हो, अगर आप कोई सजेशन चैनल को देना चाहते हो, टीम को देना चाहते हो, तो आप कृपया जरूर कमेंट बॉक्स में लिखें।
तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। शुभ रात्रि।